नमस्कार दोस्तों, पिछले हफ्ते आपने देखा होगा नेटो के जो अलाइज हैं उनके बीच कुछ मतभेद हो रहा था यूक्रेन के क्राइसिस को लेकर। स्पेशली आपने देखा होगा कि जो poland है वो यहाँ पर यूएस को कह रहा था कि आप फाइटर जेट दे दो, यूएस कह रहा था कि नहीं हम यहाँ पर डायरेक्टली नहीं देंगे। तो इस तरह की चीजों को लेकर ऑलरेडी मैंने वीडियोस बनाया था, I am sure आपने देखा होगा। लेकिन रिश्तों को कहीं ना कहीं सुधारने के लिए जो अमेरिका की वाइस president है kamala harris, वो poland चली गई, warsaw चली गई, उसकी जो कैपिटल है। और वहां पर लेटेस्ट खबर यह आई है कि poland के अंदर यूएस ने दो missile system को डिप्लॉय कर दिया है। ये आप देख सकते हो, US deploys missile system in Poland to secure against potential threats in the area. तो इसका परिणाम क्या होगा, मतलब कि किस तरह के जो missiles हैं उसको लगाए गए हैं, क्यों लगाए गए हैं, किस तरह का एग्रेशन का डर है, काफी कुछ जानने को इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन इसके पहले ध्यान रखना है आपको, कोई भी कोर्स अगर आप परचेस करते हैं studyiq पर, यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग, कुछ भी हो, simply use this code Ankit thirty three, क्योंकि यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही साथ स्टॉक मार्केट से रिलेटेड भी आप कोर्स ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए यहां पर सबसे पहले हम देखते हैं अभी एग्जैक्टली हो क्या रहा है। मैंने आपको बताया kamala harris यूएस की वाइस president, वो गई थी poland ताकि चीजों को थोड़ा सा सुधारा जाए और जो यूक्रेन क्राइसिस है, रशिया के द्वारा जो इन्वेजन किया जा रहा है, उसको लेकर बातचीत हो। तो थर्सडे को उन्होंने यह अनाउंस किया कि हम और एडिशनल 4700 ट्रूप्स जो है वो poland के अंदर ला रहे हैं। इसकी लोकेशन काफी इंपॉर्टेंट है, आपको समझना है। ये रहा poland और आपको पता है काफी बड़ा जो बॉर्डर है वो यूक्रेन के साथ जुड़ता है और जाहिर सी बात है जो बेलारूस है वो ऑलरेडी रशिया के साथ है। तो यहां पर बेलारूस और यूक्रेन दोनों का अगर आप देखोगे तो पूरा ईस्टर्न फ्रंट एक प्रकार से ओपन है। तो poland अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट देश हो जाता है। तो यहीं पर kamala harris गई थी और वहां पर उन्होंने अनाउंस किया कि हम एडिशनल ट्रूप्स को डिप्लॉय कर रहे हैं और दो missile system जो है वो डिप्लॉय कर रहे हैं poland के अंदर। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि poland की जो लोकेशन है ना, उसकी वजह से वेस्ट के द्वारा, यूएस के द्वारा, बाकी देशों के द्वारा जो भी यूक्रेन तक मदद पहुंचानी है, चाहे मिलिट्री एड हो गया, ह्यूमैनिटेरियन एड हो गया, वो poland के माध्यम से वो लोग कर सकते हैं। इसलिए भी poland यहां पर जो है वो एक इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपको पता ही है कि बड़ी मात्रा में करीब 9-10 लाख रेफ्यूजीज ऑलरेडी यूक्रेन से एंटर कर चुके हैं poland के अंदर। वैसे तो रेफ्यूजीज की संख्या 18-20 लाख बताई जा रही है, लेकिन आधी जो रेफ्यूजीज हैं वो अकेले poland के अंदर आ रही हैं। लेकिन इन सब चीजों की वजह से और क्या हुआ है कि डर पैदा हो गया है, मतलब कि रशिया जिस प्रकार से यूक्रेन के अंदर आया है, poland को बहुत ज्यादा खतरा लग रहा है कि वो कहीं ना कहीं आज नहीं तो कल जो है poland के अंदर भी एंटर कर सकता है। और इसीलिए आप देखिए फ्राइडे को नेटो के जो सेक्रेटरी General है जेंस स्टोल्टेनबर्ग, उनके द्वारा यहां पर इस ओकेशन पर, मतलब ट्वेंटी थर्ड एनिवर्सरी था poland के मेंबरशिप का। आपको पता ही होगा कि ओरिजिनली जो है जो नेटो बनाया गया था उसमें poland, ये ईस्टर्न वाले देश नहीं हुआ करते थे, वो तो आगे चलकर धीरे धीरे उन्होंने ज्वाइन कर लिया नेटो को। तो poland ने ज्वाइन किया था 1999 में, ठीक है। तो ये ट्वेंटी थर्ड एनिवर्सरी था, उसी के ओकेशन पर नेटो के सेक्रेटरी General के द्वारा अनाउंस किया गया कि हम अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को डबल कर रहे हैं पिछले कुछ हफ्तों में, और एक क्लियर मैसेज सेंड कर रहे हैं नेटो के अलाइज को कि हम एक साथ खड़े हुए हैं, कोई भी एक इंच ऑफ टेरिटरी भी जो है वो हम लूज नहीं करेंगे और अपने अलाइज को यहां पर प्रोटेक्ट करेंगे। तो अब यहां पर सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि ये जो missile system डिप्लॉय किया गया है poland के अंदर, इसको अनाउंस भी किया यूएस ने, आप सोच के देखिए तो कहीं ना कहीं वॉर जो है उसका खतरा बढ़ सकता है। तो क्वेश्चन ये है कि ये जो missile सिस्टम ये है क्या? देखो, इसको patriot missile defence system कहा जाता है। पैट्रियट का सिंपल अर्थ यही होता है कि आप देशभक्त हो, आप अपने, आप अपने देश को बचाने के लिए कुछ भी करेंगे। कल के डेट में अगर कुछ भी होता है देश के ऊपर, कुछ भी कर सकते हैं, डिफेंड करेंगे, तो उसी को पैट्रियट कहते हैं। तो ये patriot missile defence system जो है वो यूएस के द्वारा है, यूएस का है, उसने डिप्लॉय किया है। ये एक प्रकार का mobile air and missile defence system है। कहने का मतलब है कि इस डिफेंस सिस्टम को आसानी से कहीं पर भी ले जाया जा सकता है, उसको डिप्लॉय किया जा सकता है और बाहर से कोई भी अगर एयरक्राफ्ट, फाइटर जेट आता है, missile आता है उस टेरिटरी के अंदर, तो उसको एक प्रकार से एनालाइज करके जो डिफेंस सिस्टम है patriot missile defence system, वो उसको खत्म कर पाएगा। जैसे एस फोर हंड्रेड हो गया जो, जो हमने रशिया से लिया है, तो अलग-अलग टेक्नोलॉजी की चीजें होती हैं बेसिकली। तो यहां पर भी आपको कई एडवांस प्रकार के जो सिस्टम्स हैं वो इसके अंदर patriot missile defence system के अंदर लगे हुए हैं। और बताया जा रहा है कि जो इसका लेटेस्ट वेरिएंट है missile सेगमेंट एनहेंसमेंट, वो तो और ज्यादा, मतलब इसकी जो रेंज है और जो लिथैलिटी है उसको और ज्यादा एनहेंस कर देता है, बड़ा कर देता है। 2019 रिपोर्ट के आधार पर बताया गया था कि इस सिस्टम को सबसे पहले 1982 में डिप्लॉय किया गया था और आगे चलकर यूएस डिफेंस ने 2003 में जो ऑपरेशन इराकी फ्रीडम था इराक के अंदर, वहां पर भी इसको डिप्लॉय किया था। इस समय प्रेजेंट में अगर आप देखोगे तो यूएई हो गया, कुवैत हो गया, सऊदी अरब, इन्होंने भी इस patriot missile defence system को एक्वायर कर रखा है। लेकिन अब क्वेश्चन ये आता है कि poland को इतना ज्यादा मिलिट्रीली स्ट्रेंथन क्यों किया जा रहा है, क्यों poland इतना इंपॉर्टेंट है, क्यों poland में इतनी सारी सेनाएं भेजी जा रही हैं। हिस्टोरिकली अगर आप देखोगे ना बैकग्राउंड इसका, तो वर्ल्ड वॉर वन के पहले ये सोवियत सोवियत के द्वारा ही कंट्रोल किया जाता था poland, जो अगर आप देखिए तो वर्ल्ड वॉर वन के पहले। फिर आगे चलकर वर्ल्ड वॉर टू में अगेन जो poland है वो दोनों तरफ से फंस गया, एक तरफ जो नाजी जर्मनी है इधर से और दूसरी तरफ जो सोवियत है, दोनों की तरफ आप देखोगे तो यहां पर ये फंस गया था poland. और आगे चलकर 1991 में सोचिए इतने वर्षों के बाद फाइनली poland के अंदर पहला पार्लियामेंट्री इलेक्शन होता है और जो सोवियत ट्रूप्स थे उन्होंने यहां पर खाली करना इसको जो है स्टार्ट कर दिया। उनके जो मिलिट्री ट्रूप्स वगैरह थे वो वहां से वहां से जाने लग गए। तो 1991 में फाइनली जाकर ये हुआ था। और अब जो अगर आप देखिए तो रशिया के द्वारा जो एडवांस किया जा रहा है यूक्रेन के अंदर, तो वहां के जो president हैं, लीडर्स हैं, उनको बार बार यही डर है कि रशिया जो है अगेन यहां पर poland के ऊपर कहीं ना कहीं अटैक कर सकता है। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज बताता हूं कि poland को एक डर यह भी है कि बेलारूस के अंदर जो मिलिट्री बढ़ रही है लगातार, क्योंकि बेलारूस अगेन रशिया को ही आप कह सकते हो सपोर्ट कर रहा है, तो रशिया ने अपने बहुत सारे ट्रूप्स यहां पर भेज रखे हैं, तो इनडायरेक्टली एक प्रकार से poland को थ्रेटन कर रहा है ये। तो poland को डर है कि बेलारूस के अंदर इतने सारे जो मिलिट्री आ गए हैं, सेना आ गई है, उससे poland को खतरा। और इसीलिए आप देखिए तो जो poland है उन्होंने कई वर्षों से बेलारूस के जो president हैं इस समय अलेक्जेंडर लुकाशेंको, उनको क्रिटिसाइज किया था। 2020 में ये president आए थे और 2021 में भी यहाँ पर एक बड़ा माइग्रेंट क्राइसिस हुआ था। काफी ज्यादा युद्ध जैसा माहौल हो गया था बेलारूस के अंदर, लोग सड़कों पर आ गए थे लुकाशेंको के खिलाफ कि गलत तरीके से वो चुनाव जीत रहे हैं। तो वहां पर बहुत से लोग जो हैं वो poland की तरफ माइग्रेट कर रहे थे। तो poland का ये कहना था कि ये एक प्रकार से जो माइग्रेंट्स हैं उसका इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि लुकाशेंको के ऊपर जो सैंक्शंस लगा हैं उसको हटाया जाए। तो ये यहां पर कोशिश हो रही थी। पिछले महीने अगर आप देखिए तो जो लिथुआनिया के president हैं, लिथुआनिया बेसिकली एक बाल्टिक स्टेट है, अगेन यहां पर आप देख पाओगे poland के ऊपर से ही ये आपको देखने को मिलेगा लिथुआनिया। तो जो लिथुआनिया है उसके जो president है उनका यह कहना था कि जिस प्रकार से रशिया अपने ट्रूप्स को बढ़ा रहा है बेलारूस के अंदर, उसकी वजह से poland को तो खतरा है ही है, इसके साथ साथ जो बाल्टिक स्टेट्स हैं ये तीन, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया, इनका भी खतरा यहां पर बढ़ जाता है। और इसीलिए poland के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को आ, बोला भी था कि आप डिटरेंस के लिए अपने जो नेटो के ट्रूप्स हैं उसको वहां पर बढ़ाने की कोशिश करिए। तो ये आपको पूरा सिनेरियो देखने को मिलेगा। और प्रेजेंट में क्या हो रहा है कि poland काफी हद तक यूक्रेन की भी मदद कर रहा है अगर आप देखोगे, क्योंकि यहां पर ह्यूमैनिटेरियन जो असिस्टेंस प्रोवाइड करना है यूक्रेन को, ये कहीं ना कहीं poland के माध्यम से किए जा रहे हैं। इनफैक्ट यहां पर यह भी बताया गया था कि जब युद्ध की शुरुआत हुई थी तो उस समय जर्मनी के अंदर जो भी स्टॉक पाइल्स वगैरह पड़े हुए थे नेटो के, यूएस के, उसको poland शिफ्ट कराया गया और या फिर उसको रोमानिया शिफ्ट कराया गया था। और poland और रोमानिया के माध्यम से ही यहां पर एक प्रकार से मदद की जा रही है यूक्रेन की। ऑल्दो अगर आप देखिए ना तो जो poland है वो अपने इंडिविजुअल कैपेसिटी में काम कर रहा है, मतलब ज्यादातर देश जो हैं वो ये नहीं दिखाना चाहते कि हम मदद कर रहे हैं यूक्रेन की, वो poland का सहारा ले रहे हैं और poland को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि poland इंडिविजुअल कैपेसिटी में यहां पर यूक्रेन की मदद कर रहा है। अब आप खुद सोच के देखो तो रशिया के पास तो बहाना आ जाएगा कि यहां पर आपने तो मना कर दिया था, बाकी देश यहां पर आप मदद नहीं कर रहे हैं, तो रशिया के पास बहाना आ जाएगा कि poland जो है वो यूक्रेन की लगातार मदद कर रहा है तो हम इसके ऊपर भी हमला कर सकते हैं। तो ये poland को बहुत ज्यादा खतरा है। इनफैक्ट वहां के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं poland के, आप देख सकते हो, उनके द्वारा ये पिक भी शेयर किया गया था ऑन ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी। ये जो पूरी वॉर है वो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को स्टार्ट हुई थी, लेकिन ये पिक में आप देखिए यहां पर क्लियर वो कह रहे थे कि हम कई सारे जो सामान वगैरह हैं, आर्म्स एम्यूनिशंस, वो वो यूक्रेन को सप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं। तो फाइनली कंक्लूजन में आप देख सकते हो जो poland के president हैं डूडा, उनके द्वारा वेलकम किया गया है। जो भी अभी यूएस की मिलिट्री प्रेजेंस को बढ़ाया गया है, missile system को बढ़ाया गया है poland के अंदर, उसका स्वागत किया है poland के राष्ट्रपति ने और कहा है कि अभी अगर विश्व रिएक्ट नहीं करेगा, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अगर स्टैंड अप नहीं होगा तो ये आगे आने वाले समय में बहुत मुश्किल हो सकता है, रशिया अपने अटैक को और कई टेरिटरी में बढ़ा सकता है और आज नहीं तो कल poland भी इसका विक्टिम होगा, ये कहना था। तो देखते हैं आगे क्या होता है, बट डेफिनेटली ये जो ये जो खबर आई है कि यूएस ने अपने missile system को डिप्लॉय कर दिया है, इसकी वजह से फर्दर जो वॉर है वो एस्केलेट हो सकता है या फिर दब सकता है, वो तो समय बताएगा। बट I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेजेंट में चल क्या रहा है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन वहां के ज्योग्राफी के बारे में। यूरोप के अंदर एक है गल्फ ऑफ बोथनिया, क्या आप बता सकते हो ये कौन से दो देशों के बीच में सिचुएटेड है गल्फ ऑफ बोथनिया? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर कोई भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली यूज this code, यहाँ पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.